नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर khoj khabar कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। देश में पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ें या फिर रसोई गैस की कीमत बढ़े, इन सब पर चर्चा बहुत कम है। देश का और तकरीबन दुनिया के एक बड़े हिस्से की निगाह भारत में Kashmir Files के इर्द गिर्द जो चल रहा है उस पर है, और इस पर शायद तवज्जो दूसरे ढंग से देनी बहुत ज़रूरी है। हम इस फिल्म में क्या दिखाया गया है इसके बारे में बात नहीं करते, क्योंकि इस पे बहुत सी बातें हो रही हैं। मेरा सीधा सवाल है कि क्या जो Kashmir Files फिल्म है वह 2024 का जो लोकसभा चुनाव है उसका कर्टन रेजर है? उसकी तैयारी के लिए जमीन तैयार करने की पूरी की पूरी जो कोशिश है, जिसकी कमान संसद के भीतर प्रधानमंत्री नरेंद्र modi थामते हैं और बाकी मुख्यमंत्री उस रेस में हिस्सा लेते हुए दिखाई देते हैं। क्या जिस तरह से 2019 में जो आम चुनाव हुए थे उसमें पुलवामा और बालाकोट किया गया था, उसके इर्द गिर्द सारा माहौल बनाया गया था और हमने देखा था कि सरकार वापस भाजपा की आई थी, क्या कुछ वैसा ही Kashmir Files के इर्द गिर्द बुना जा रहा है? इस पर सोचना, विचार करना इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि जिस तरह से देश भर में और ख़ास तौर से उत्तर भारत में हमारे सिनेमा घरों को नफरत का एजेंडा फैलाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जिस तरह से इस फिल्म के इर्द गिर्द मुसलमानों को एक सबसे बड़े विलन के तौर पर और kashmir को लेकर जिस तरह से भावनाएं उबाली जा रही हैं, उससे डर यह लग रहा है कि पिछले कुछ समय से देश में मुसलमानों के जनसंहार, उनके जेनोसाइड की जो अपीलें चल रही थीं, यह फिल्म उसका एक एक्सटेंशन है। और इसकी बहुत ठोस वजह भी है कि जिस तरह से जिस समय देश में तमाम और चीज़ों पर लोगों में बहुत गहरी बेचैनी है, जिस तरह से 5 राज्यों में जैसे ही चुनाव खत्म होते हैं उसके बाद 4 महीने के इंतजार के बाद पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस और तमाम चीज़ों की कीमतों में आग लगती है, उन सब पर बात होने के बजाय अचानक ही हमें दिखाई देता है कि जो नफरती एजेंट है वह हर जगह तमाम व्हाट्सएप ग्रुप से लेकर तमाम गली मोहल्लों में बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हो गया है। क्या ये महज इत्तेफाक है कि एक तरफ देश के प्रधानमंत्री इस फिल्म के लिए बैटिंग करते हैं और वहीं दूसरी तरफ जिस तरह का नफरत का एजेंडा फैलाया जा रहा है, उसे रोकने के लिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस, जो संवैधानिक संस्थाएं हैं, वह तकरीबन ध्वस्त दिखाई देती हैं। कहीं से भी कोई चैलेंज, न सेंसर बोर्ड, न सुप्रीम कोर्ट, न तमाम जगहों पर अन्य जो संस्थाएं हैं, हर जगह वह तकरीबन नदारत हैं। इसकी वजह निश्चित तौर पर बहुत गहरी है। सवाल सिर्फ एक फिल्म का नहीं है और सवाल सिर्फ एक फिल्म में दिखाने वाले कंटेंट का नहीं है, हालांकि वह भी बहुत ज़रूरी है और उस पर चर्चा होनी चाहिए। लेकिन इस देश ने बाहुबली जैसी फिल्में भी देखी हैं जिसने करोड़ों कमाए, जो पूरी की पूरी तरह से मिथकीय थी। लेकिन यह फिल्म एक अलग ढंग का नैरेटिव बिल्डअप कर रही है और उस नैरेटिव के केंद्र में है कश्मीरी पंडित, कश्मीरी मुसलमान, kashmir से दो उन्नीस सौ नब्बे से लेकर 2000 तक हुए कश्मीरी पलायन। अब देखिए, फिल्म बताती है कि 4000 कश्मीरी पंडित मारे गए। कश्मीरी पंडित संघर्ष समिति इस आंकड़े को रखती है 650 और गृह मंत्रालय के अनुसार इनका आंकड़ा 216-217 के करीब है। यानी यह जो पूरी की पूरी रेंज है 4000, 650 और 200, 250 के करीब, यह अंतर क्यों रखा गया? इसके इर्द गिर्द जो नफरत फैलाई गई, उस नफरत में मकसद क्या है, एजेंडा क्या है? क्योंकि यह फिल्म निश्चित तौर पर भारतीय राजनीति का दूसरे ढंग से एजेंडा सेट कर रही है। यह बता रही है कि झूठ को अगर बड़े पर्दे पर पेश किया जाए, भावनाओं में उबाल लाया जाए, तो किस तरह से जो दर्शक है वह अंधभक्त की तौर पर बहस करता है, भाषण देता है और वह तमाम वीडियोस हम तक, आप तक पहुंचते हैं।
अगर हर लड़का एक मुसलमान लड़की से शादी करना शुरू कर दे तो तीन पीढ़ी के अंदर इनकी जनसंख्या आधे से कम हो जाएगी, आधे से कम हो जाएगी।
Kashmir Files और जो देश की फाइल है उसमें क्या कनेक्शन है, किस तरह से वे जुड़ी हुई हैं, इसे देखने के लिए देश की राजधानी से बहुत दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। उत्तर प्रदेश में mathura में हाल ही में दो मामले सामने आए हैं। mathura में, जैतपुर में जिस तरह से जो वीडियो आया है जिसमें मुसलमान टेम्पू चालक को लोग पीट रहे हैं, उस पर आरोप लगा रहे हैं कि वह बीफ लेकर जा रहा था, जबकि पुलिस ने खुद कहा कि कोई भी चीज़ ऐसी उसके टेम्पू में नहीं मिली, आसपास नहीं मिली और इस व्यक्ति का कोई कनेक्शन मांस के व्यापार से नहीं है।
लेकिन आप देखिए जो नफरत है, जिस तरह से उसे पीटा जा रहा है, वह सबके सामने है। वहीं दूसरी वारदात mathura के मनोहरगंज इलाके में हुई, जहां पर बड़े पैमाने पर कुरैशी समाज के लोग रहते हैं। वहां पर गौ रक्षा के नाम पर उग्र हिंदुत्व संगठन से जुड़े हुए लोग, बजरंग दल से जुड़े हुए लोग निशाने पर इस समाज को ले रहे हैं। वहां पर हमला हो रहा है और बड़े पैमाने पर वहां से मुस्लिम परिवार छोड़कर भाग रहे हैं। यह मामला सिर्फ उत्तर प्रदेश के mathura ही नहीं, अब देखिए kausambhi जिले में किस तरह से वहां पर जो उग्र हिंदुत्व की ताकतें हैं, जो संगठन हैं, वह बेरहमी से सबके सामने दो मुसलमान नौजवानों को निशाने पर लेते हैं और एक की पीट पीट कर हत्या कर देते हैं। छोटा भाई घायल है और जीवन के लिए संघर्ष कर रहा है। जफर, उनकी मौत घटनास्थल ही पर हो जाती है। यह सारा का सारा जो माहौल है, यह जो नफरती उन्माद है, दरअसल यह देश को एक दूसरे बड़े संकट की ओर ले जा रहा है। अब ये जो नफरत पूरी की पूरी फैलाई जा रही है, यह किस तरह से एक कड़ी से दूसरी कड़ी जुड़ती है, इस पर ध्यान देना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि ये घटनाएं सब अलग-अलग करके हमारे सामने आती हैं। dadri का जो गायक है, जो खुलेआम गाता है, उसका जो गाना कई लाख लोगों ने देखा है कि अब हथियार उठाओ, उस गाने में पूरी की पूरी तरह से खुलकर कानून, देश के संविधान की धज्जियां उड़ाते हुए मुसलमानों के खिलाफ युद्ध छेड़ने की बात है।
धर्म की खातिर आगे बढ़ के अब हथियार उठाओ।
यह वीडियो और उसका जो कनेक्ट यतीनानंद के साथ है, यह भी सबके सामने है। दरअसल यह जो पूरा माहौल बनाया जा रहा है, यह एक राज्य से दूसरे राज्य में ट्रैवल कर रहा है और इसे पूरा का पूरा वरदहस्त, पूरी की पूरी सुरक्षा इस नफरती मशीन को सरकारों ने दे रखी है। इसकी मिसाल कर्नाटक में देखने को मिली। कर्नाटक में वहां पर जो एक आयोजन है, उसमें खुलकर बोला गया कि इस आयोजन में एक जो मेला लगता है, उस मेले में कोई भी मुस्लिम दुकानदार अपनी दुकान नहीं लगा सकता। देश में संविधान भी है, देश में कानून है, सारी चीजें हैं और सब चीजें यह बताने के लिए काफी हैं कि इस तरह का भेद, इस तरह से इकोनॉमिक डिस्क्रिमिनेशन किसी भी धर्म या समुदाय के खिलाफ नहीं किया जा सकता। लेकिन कर्नाटक एक दूसरे ढंग की खौफनाक मिसाल पूरे देश के सामने रख रहा है, जहां बाकायदा खबरें भी छपी कि मुसलमान दुकानदारों को बाहर कर दिया गया जो सालों से वहां पर अपनी दुकानें लगाते थे। यह महज इत्तेफाक नहीं है, ये कड़ियां हैं जो आपस में जुड़ती हैं और जिन्हें जोड़कर देखने पर यह Kashmir Files मजबूर कर रही है हमें और आपको। इसी संदर्भ में संयुक्त राष्ट्र द्वारा 15 मार्च को anti-islamophobia day के तौर पर मनाना, यह जो फैसला किया गया, यह बहुत अहम होता है, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र ने पहली बार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह हस्तक्षेप किया कि जिस तरह से इस्लाम के खिलाफ नफरत फैलाई जा रही है, उससे जिस तरह से बहुत गहरा असंतोष और नफरत फैल रही है, उस पर लगाम लगानी बहुत ज़रूरी है। अब यह विडंबना देखिए कि एक तरफ संयुक्त राष्ट्र में यह पहल हो रही है, नफरत के खिलाफ लगाम लगाने की बात हो रही है, और ठीक उसी समय हमारे प्यारे देश में इस्लाम और मुसलमान के खिलाफ बहुत गहरी नफरत स्टेट मशीनरी के पूरे संरक्षण में चलाई जा रही है। यह जो पूरा का पूरा माहौल है, यह निश्चित तौर पर भारत को एक दूसरे ढंग के युद्ध या गृह युद्ध में ढकेलने की पेशकश करता हुआ दिखाई दे रहा है। इस नफरती माहौल में बहुत ज़रूरी है अपने उन शहीदों को याद करना जिन्होंने भारत के लिए एक दूसरे ढंग का सपना देखा था। आज Bhagat singh, राजगुरु और सुखदेव की शहादत को सलाम करने का दिन है। आज ही के दिन अंग्रेज़ों की गुलामी को उखाड़ फेंकते हुए जो पूरा संघर्ष उन्होंने चलाया था, उस संघर्ष की कड़ी में उन्होंने फांसी के फंदे को चूमा था। 1931 में अंग्रेज़ों ने उन्हें फांसी दी थी। Bhagat singh ऐसे स्वतंत्रता सेनानी थे जो गोरे और काले दोनों शासकों की गुलामी के खिलाफ जनता को पूरी निर्भीकता से चेताते हुए एक सजग भारतीय प्रहरी की तरह काम कर रहे थे। उन्होंने अपने साथियों के साथ मिलकर जो क्रांतिकारी कार्यक्रम का मसौदा तैयार किया था, आज शायद भारत को उसकी बहुत सख्त ज़रूरत है। अब देखिए ना, अपने इस मसौदे में उन्होंने साफ-साफ लिखा था कि सामंतवाद की समाप्ति हो, किसानों के कर्ज को समाप्त किया जाना चाहिए, भूमि का राष्ट्रीयकरण होना चाहिए, आवास की गारंटी हो, किसानों से सिर्फ भूमि कर एक स्तर पे लिया जाना चाहिए, कारखानों का राष्ट्रीयकरण हो, सबके लिए आम शिक्षा और काम के घंटे कम निर्धारित किए जाने चाहिए। यह सब Bhagat singh आज़ादी से पहले भारत के लिए सपना देख के गए। इसी के साथ जिस पर हम चर्चा कर रहे हैं उसके बारे में भी, उस सांप्रदायिक नफरत के बारे में भी 1928 में कीर्ति में जो लेख लिखा था, शायद वह हमारे आपके तमाम मीडिया के लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसमें उन्होंने खुल के कहा था कि सांप्रदायिक दंगे को जो भड़काया जाता है उसमें किस तरह से अखबार अपनी भूमिका निभाते हैं, किस तरह से वे सांप्रदायिक तनाव या लोगों को सांप्रदायिक बनाने में काम करते हैं। शायद सोचिए कि आज की तारीख में अगर Bhagat singh होते और देखते हमारे टीवी चैनल्स को तो किस तरह से क्या सोचते, और शायद उस समय जब वह खून के आंसू की बात कर रहे हैं तो शायद आज जलजला ही आ जाता। इसी के साथ आज प्रखर ओजस्वी क्रांतिकारी कवि अवतार सिंह paash के जोशीले शब्दों को भी सलाम करने का दिन है, जिन्हें 1988 में आतंकवादियों ने गोली मारकर जिनकी हत्या कर दी थी। शायद आज की तारीख में जो माहौल है, जिस तरह का नफ़रती एजेंडा चल रहा है, इससे लड़ने के लिए जो लोग तैनात हैं उन्हें paash के ये शब्द बहुत हिम्मत देते हैं। जब वह कहते हैं कि हर किसी को नहीं आते बेजान बारूद के कणों में सोई आग के सपने, सपनों के लिए लाजमी है झेलने वाले दिलों का होना। शुक्रिया।